औरंगजेब, जिसे आलमगीर के नाम से भी जानते थे, क्या आपको औरंगजेब की यह बात पता है? भारत पर राज करने वाला छठा मुगल शासक थे। उसका शासन सोलह से लेकर 1707 में उनकी मृत्यु तक चला। औरंगजेब ने भारतीय उपमहाद्वीप, इंडियन सबकॉन्टिनेंट पर लगभग आधी सदी राज किया। वह अकबर के बाद सबसे अधिक समय तक शासन करने वाला मुगल शासक थे। वह अपनी धार्मिक रूढ़िवादिता और विस्तारवादी नीतियों religious conservatism and expansionist policies के लिए जाना जाता था। औरंगजेब के शासनकाल में महत्वपूर्ण सैन्य जीत विजय के साथ साथ धार्मिक असहिष्णुता भी देखी गई, जिसके कारण साम्राज्य के भीतर तनाव और संघर्ष हुआ। गैर मुसलमानों के प्रति उनकी नीतियां और शरिया कानून लागू करने के उनके प्रयास ऐतिहासिक बहस और आलोचना का विषय रहे हैं। औरंगजेब के शासन ने मुगल साम्राज्य क्षेत्रीय पहुंच को सबसे बड़ी सीमा तक विस्तारित किया, बढ़ाया। धार्मिक असहिष्णुता, रिलीजियस इंटॉलरेंस की वजह से एम्पायर ने कमजोर होने में योगदान दिया। उनकी सैन्य सफलताओं के बावजूद उनकी नीतियों ने उनके कई विषयों को अलग थलग कर दिया और 1707 में उनकी मृत्यु के बाद साम्राज्य के विखंडन टूटना शुरू हुआ। वैसे तो आपने औरंगजेब के बारे में बहुत सी बातें सुनी होंगी, लेकिन कुछ खास बातें जो दुनिया कभी नहीं भूल पाएगी। औरंगजेब के शासनकाल को कई महत्वपूर्ण घटनाओं और आंदोलनों द्वारा चिन्हित किया गया था। नंबर वन, दक्कन अभियान, डेक्कन कैंपेन्स, सोलह सौ अड़सठ, सोलह सौ इक्यावन। नंबर दो, गोलकुंडा की घेराबंदी, सीज ऑफ गोलकोंडा, सोलह सौ सत्तावन। नंबर तीन, मराठों के साथ युद्ध, वॉर विद द मराठास, सोलह सौ वन, सेवन सौ सात। नंबर फोर, धार्मिक नीतियां, रिलीजियस पॉलिसीज। नंबर फाइव, साम्राज्य का विस्तार, द एम्पायर। नंबर सिक्स, मृत्यु और उत्तराधिकार, डेथ एंड सक्सेशन, सेवनटीन सावन। नंबर सात, धर्मत का युद्ध, बैटल ऑफ धर्मात, सोलह सौ अड़तीस। नंबर आठ, भोपाल का युद्ध, बैटल ऑफ भोपाल, सोलह सौ इक्यावन। औरंगजेब के और भी बहुत से ऐसे काम हैं। The great Muslim military sultan of Mughal empire.